नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि तुला राशि के जातकों के लिए शनि के राशि परिवर्तन का फल कैसा रहेगा। 17 जनवरी 2023 को शनिदेव राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। शनिदेव मकर राशि में अब तक चल रहे थे, अब मकर से निकलकर ये पहुंच जाएंगे कुंभ राशि के अंदर, जहां ये 17 जनवरी 2023 से अप्रैल 2025 तक रहेंगे। यानी अब सबसे पहली बात यह होगी कि आपकी राशि पर चल रही थी शनि की ढैया, चाहे आपकी राशि यानी चंद्र राशि से चौथे घर में शनि चल रहे थे, यानी चौथा घर आपका, आपके मन का, आपके परिवार का और सुख शांति का होता है। जब वहाँ पर शनि का ट्रांजिट हो तो व्यक्ति कहीं ना कहीं मन से परेशान होता है। माता की स्थिति ठीक नहीं रहती, माता को स्वास्थ्य की परेशानी होती है, मन के अंदर बेचैनी होती है, परिवार के अंदर कलह का वातावरण हो जाता है जब चंद्रमा से चौथे घर में शनि का गोचर चल रहा हो। तो ये एक शुभ स्थिति नहीं ही जो आपने शनि की ढैया के रूप में अभी तक अपने जीवन में झेली है। लेकिन अब शनि आपकी राशि से पंचम भाव में आएंगे। कुछ शास्त्रकारों की माने तो इसको कहा जाता है कि शनि की पनौती स्टार्ट होने वाली है, कि चंद्रमा से पंचम में शनि हो तो शनि की पनौती होती है। लेकिन ये पनौती आपके लिए कोई विशेष फलदायी नहीं है, यानी ये नुकसान देने वाली नहीं है। आपको पनौती से डरना नहीं है, आपको पनौती से घबराना नहीं है। आपको इस शनि की स्थिति को समझना जरूरी है। क्या आप ये देखेंगे कि चंद्रमा से पंचम भाव में शनि अपनी ही राशि के अंदर होगा, अपनी मूल त्रिकोण राशि के अंदर होगा, क्योंकि शनि यहाँ अपनी मूल त्रिकोण भी होती है, शनि की यहाँ अपनी स्वराशि भी होती है। शनि यहाँ जीरो डिग्री से पंद्रह डिग्री तक मूल त्रिकोण होते हैं, यानी स्वराशि से बेहतर फल देने वाले होते हैं। अब शनि जब यहाँ बैठेंगे पंचम भाव में तो पांचवें घर से संबंधित पूर्ण फल मिलेंगे। सबसे अच्छी बात क्या है, पंचम का मालिक पंचम भाव में होगा तो ये शिक्षा के लिए, विद्या के लिए, एजुकेशन के लिए, हायर एजुकेशन के लिए, वो सभी लोग जो कुछ जीवन में पढ़ रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है कि मुझे कुछ सीखना है, मुझे जीवन में आगे बढ़ना है, उनके लिए अच्छा है। पंचम भाव शिक्षा का है, इसलिए शिक्षा के बेहतर फल मिलेंगे। पंचम भाव संतान का, यदि जीवन में चाहते हैं संतान हो, संतान का जन्म हो जाए, संतान का सहयोग मिल जाए, हमें भी कुछ संतान की प्राप्ति हो जाए, चाहे पुत्र हो या पुत्री, तो वो पंचमेश पंचम में बैठकर इस चीज़ को देगा। पंचम भाव होता है लक्ष्मी त्रिकोण का भाव। लक्ष्मी त्रिकोण, क्योंकि ये पहला, पांचवा और नौवां भाव लक्ष्मी त्रिकोण के भाव होते हैं, और लक्ष्मी त्रिकोण के भाव में लक्ष्मी त्रिकोण का मालिक ही हो तो इसका मतलब है शनि देंगे यहाँ धन, शनि देंगे माता लक्ष्मी की कृपा। वो पंचम भाव में, और पंचम भाव आपके प्रारब्ध का भाव है, यानी कहीं ना कहीं आपके पितरों की कृपा, आपके पिछले कर्मों की कृपा से आपको मिलेगा धन योग।
तो पंचमेश पंचम में स्वराशि के होकर अच्छा रिजल्ट देंगे, मूल त्रिकोण में रहेंगे तो और अच्छा रिजल्ट देंगे। ये यहाँ स्थिर राशि में है, यानी स्थिरता बनी रहेगी जीवन के अंदर। आप धीरे धीरे काम करते रहेंगे, रुकावट नहीं आएंगी, जीवन आगे बढ़ता रहेगा। स्थिरता के साथ साथ ये वायु तत्व राशि है। पंचम भाव में वायु तत्व राशि विचारों का आवागमन देती है। आप योजनाएं बनाएंगे और योजनाओं पे काम करेंगे, योजना सफल होंगी, उससे आपको धन मिलेगा, यानी उस लिहाज से अच्छा। चौथे घर का मालिक भी है शनि, यानी भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी से संबंधित सुख मिलेगा, सुख साधन जीवन के अंदर बढ़ जाएंगे, तो वो अपने आप में एक अच्छा है। अब पंचम भाव में जब शनि बैठेगा तो यहाँ तीसरी दृष्टि डालेगा। यहाँ पर चल रहे होंगे तीस अक्टूबर तक राहु। राहु मेष राशि में है तीस अक्टूबर तक, ये ध्यान रखिएगा। सप्तम भाव में अशुभ ग्रह शनि की दृष्टि, तो तीस अक्टूबर तक आपको थोड़ा सा सावधान रहना है, अपने वैवाहिक संबंधों को संभाल के रखना है। तीस अक्टूबर तक वैवाहिक जीवन को लेकर कुछ समस्या, तनाव आ सकती है, पति पत्नी के बीच प्रॉब्लम आ सकती है। ये स्थिति वैवाहिक संबंध नहीं बनाएगी, यानी अगर विवाह के लिए आप ट्राई करेंगे तो आपका विवाह इस दौरान फिक्स नहीं होगा। वो कब होगा? तीस अक्टूबर के बाद ही फिक्स होगा। शनि बनाएंगे यहाँ तिहरा धन योग। एक धन भाव में बैठकर लाभ भाव पर दृष्टि देते हैं और धन भाव पर दृष्टि देते हैं। अब लाभ भाव पर दृष्टि देना ये आपका लाभ है। किसका लाभ है? आपके कर्म से दूसरा भाव है ये, यानी आपने जो किया कर्म, उसका आपने जो काम किया, नौकरी की, व्यापार किया, उसका मिलने वाला धन। और शनि ने उस पर डाली दृष्टि, यानी कर्म से मिलने वाला धन, यानी प्रोफेशनली तरक्की होगी, प्रमोशंस होंगे, धन के आगमन बढ़ेंगे, तरक्की होगी, नई नौकरी मिलेगी, नई नौकरी से नया फ़ायदा मिलेगा आपको। ये दिखाता है आपका यहाँ पर देने वाली दृष्टि का फल। शनि देखेंगे दूसरे घर को, दूसरे घर पर शनि की दशम दृष्टि, दशम दृष्टि यानी कर्म की दृष्टि, और कर्म की दृष्टि बताती है धन संचय होगा, पैसा जुड़ेगा, बोलचाल के माध्यम से पैसा कमाएंगे, परिवार से सहयोग मिलेगा, कुटुंब में वृद्धि होगी, तरक्की होगी। यानी शनि की दृष्टि सिर्फ तीसरी दृष्टि अक्टूबर तक प्रॉब्लम दे रही है, क्योंकि यहाँ राहु है, उसके बाद ये भी स्थिति शुभ हो जाएगी। यानी शनि की ढैया से जैसे ही मुक्त होंगे तुला राशि के जातक, जीवन में बेहतरी आनी शुरू हो जाएगी, आपको बहुत ज़्यादा लाभ के अवसर देंगे शनि। यानी जीवन में कुछ बड़ा देने में सक्षम है, कुछ अच्छा करने में आपके जीवन में ये शनि सक्षम है। तो एक अच्छा गोचर शनि का तुला राशि के जातकों के लिए आने वाला है। नमस्कार।